Hello everyone, welcome to wifistudy which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक्सपेक्टेड जीके के एमसीक्यू जो कि SSC, CHSL, लेखपाल, railway सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। ये एक प्रैक्टिस सेशन रहने वाला है, इसमें अपना स्कोर जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में क्या स्कोर रहा है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी जरूर करिएगा। दोस्तों टेलीग्राम पर Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से एक ग्रुप है, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो की पीडीएफ और Unacademy की स्पेशल क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे, तो इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। डेली स्पेशल क्लासेस की जो टाइमिंग है दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। स्पेशल क्लासेस के आ, ये टाइमिंग है Unacademy पर। Unacademy प्लस के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, structure code, course, weekly test, unlimited access, ये सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में Subscription ज्वाइन करते हैं। Unacademy पर दोस्तों बेस्ट डील चल रही है इस टाइम पे। अगर आप लोग ट्वेंटी परसेंट का ऑफ प्राप्त करना चाहते हैं तो स्टडी टेन कोड अप्लाई करके किसी भी कैटेगरी में बीस परसेंट तक का ऑफ प्राप्त कर सकते हैं। और SSC की नॉन टेक्निकल कैटेगरी में प्राइस ड्रॉप हो रहे हैं, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आइकॉनिक Subscription के जो प्राइस होते हैं वो सात हज़ार से घट के पाँच हज़ार छः सौ हो गए हैं, ठीक है। ये है सिक्स मंथ के, ठीक है। बारह महीने के आठ हज़ार पाँच सौ से कट के छः हज़ार आठ सौ हो गए, मतलब ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये भी सबसे बेस्ट डील है। अगर आपको SSC कैटेगरी में Subscription ज्वाइन करना है तो स्टडी टेन कोड अप्लाई करके ज्वाइन कर लीजिएगा। ये सभी कैटेगरी में कोड अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों स्टडी टेन, ठीक है, सारी कैटेगरीज में। और इसमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को पाँच हज़ार तक का गिफ्ट वाउचर जीतने का मौका मिल जाएगा। सफलता बैच बीस अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है, टैलेंट बैच सत्ताईस अप्रैल से, इसमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं। और आइकॉनिक Subscription के लिए भी आप स्टडी टेन कोड अप्लाई कर सकते हैं। आइकॉनिक के बेनिफिट है priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है SSC कैटेगरी में, तो चलिए आप इनमें एनरोल कर लीजिएगा। शुरू करते हैं आज के सेशन को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों इससे पहले जो 25 क्वेश्चन हमने किए हैं वो रिवर से संबंधित क्वेश्चन थे, अभी डैम से संबंधित क्वेश्चन आने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना। और पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बांध कृष्णा नदी पर नहीं है? ध्यान से सुनना, नहीं है पूछा गया है। तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कृष्णा राज सागर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका बी राइट आंसर। देखिए कृष्णा राजा सागर बांध 1932 में कर्नाटक में मैसूर और मांड्या जिले में के लिए कावेरी नदी के पार बनाया गया था, तो ये पॉइंट आप नोट कर सकते हैं। बांध का नाम मैसूर साम्राज्य के तत्कालीन शासक कृष्णा राज वाडियार फोर्थ के लिए रखा गया था, ये भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा आता है कि निम्नलिखित का मिलान कीजिए, यानी कि आपको बांध और नदी का मिलान करना है, कौन सा बांध किस नदी पर है। तो यहाँ पे अगर मैं मिलान की बात करूँ दोस्तों तो हीराकुंड बांध जो है वो आपका महानदी पर हो जाएगा। तो अब ये देखिए पहले ए का फोर्थ किसमें है, सब में ए का फोर्थ है, सॉरी इसमें नहीं है, इसको हटा देते हैं। दूसरा आपका आता है थीन बांध, ये रवि पर है। तो अब देखिए तीसरा, बी का तीसरा किस में है, तो बी का तीसरा इसमें है, बी का तीसरा इसमें है, इसमें नहीं, ये भी हटा देते हैं। फिर आपका आता है सलाल परियोजना, तो सलाल परियोजना आपकी कहाँ पर है, चेनाब रिवर पर। तो सी का बी कहाँ पर है, सी का टू यानी कि, तो गाइज राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। तो ये आप लोगों को नोट कर लेना है, ठीक है। चलिए, उत्तराखंड के टिहरी बांध का निर्माण नदी पर किया गया था, किस नदी पर किया गया था ये बताना है दोस्तों। उत्तराखंड के टिहरी बांध का निर्माण किया गया था भागीरथी नदी पर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर, ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए Tehri dam is the highest dam in India and one of the highest dam in the world, ये पॉइंट भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आता है, श्रीनगर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? श्रीनगर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये आपका स्थित है झेलम नदी के किनारे। तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है, जल्दी से बताइए। तो गाइज इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन सी, यानी कि राजस्थान जो है आपका नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है, ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, नर्मदा भारत की सबसे बड़ी पश्चिम में बहने वाली और पांचवी सबसे बड़ी नदी है। यह मध्य प्रदेश में एक बड़े क्षेत्र के अलावा महाराष्ट्र और गुजरात के कुछ क्षेत्र में भी फैली है। तो ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है गाइस। बाकी आप ये डिटेल की जो पीडीएफ है ना, ये आप डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। यह अरब सागर में आ, कैम्बे, कैम्बे की खाड़ी में गिरने से पहले यह विंध्य और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच दक्कन ट्रेप से बहती है। ये चीज़ भी आप लोग याद रख सकते हैं। नर्मदा का क्षेत्रफल और जिसे लगभग 87% मध्य प्रदेश में है, ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक ट्रांस हिमालय नहीं है? तो इनमें से एक ट्रांस हिमालय दोस्तों कौन सा नहीं है? तो अगर बात करूं मैं सतलुज की, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सतलुज, ठीक है। सतलुज एक ट्रांस हिमालय नहीं है और ट्रांस हिमालय दोस्तों नदियां महान हिमालय से आगे निकल, निकलती है, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। ये सारी डिटेल आप बाद में पढ़ सकते हैं पीडीएफ को डाउनलोड करके, करके टेलीग्राम से। टेलीग्राम का नाम Saurabh Malik ऑफिशियल है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा। उपरोक्त में से कौन सा प्रवाह अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है? तो उपरोक्त में से कौन सी जो प्रवाह है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी और सी हो जाएगा, यानी कि लोहित और सुबनसिरी। तो right answer is option B हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन आता है, गुवाहाटी नदी के किनारे स्थित है। गुवाहाटी आपको बताना है किस नदी के किनारे स्थित है, जल्दी से आंसर बताइए।
दोस्तों गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर शिलोंग पठार की तलहटी के बीच स्थित है। ठीक है, तो राइट आंसर is option Brahmaputra, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन गंगा की एक सहायक नदी नहीं है? दोस्तों यहाँ पे इंद्रावती जो है ये गंगा की एक सहायक नदी नहीं है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों नेक्स्ट है अलेक्जेंडर और राजा झरझरा के बीच हाई डिपेंस की लड़ाई हाई डिस्पेंस नदी के तट पर लड़ी गई थी, जिसे अब इस रूप से जाना जाता है। तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही उत्तर होने वाला है झेलम नदी के तट पर, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश के साथ कौन सा राज्य वन वसधारा जल विवाद में शामिल है? तो वंशधारा जल विवाद में कौन सा राज्य दोस्तों रिलेटेड है? यहाँ पर एक तो आपका आंध्र प्रदेश इन्होंने बता ही दिया, तो उड़ीसा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा, ठीक है ना। चलिए, तो भारत में उड़ीसा और आंध्र प्रदेश राज्य में त्रिकुल्या और गोदावरी के बीच एक महत्वपूर्ण नदी वंशधारा बहती है। चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, यह नदी कालाहांडी जिले के थुआमूल रामपुर और उड़ीसा के रायगढ़ जिले के कल्याण सिंहपुर से निकलती है और लगभग दो सौ चौवन किलोमीटर की दूरी तक चलती है। दोस्तों यहाँ यह आंध्र प्रदेश के कलिंगपट्टनम में बंगाल की खाड़ी में मिलती है। ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन आता है, रामगंगा नदी पर बना रामगंगा बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये स्थित है उत्तराखंड में, तो right answer is option D. Question आता है, मानस नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? तो ये सहायक नदी है दोस्तों ब्रह्मपुत्र की। ठीक है, right answer is option D. Question आता है आपका नेक्स्ट, महादयी नदी किस राज्य में उत्पन्न होती है? तो महादयी नदी किस राज्य में उत्पन्न होती है? ये उत्पन्न होती है दोस्तों कर्नाटक में। तो पश्चिम में बहने वाली महादयी नदी कर्नाटक के बेलगावी जिले के भीमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य से उत्पन्न होती है। ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते हैं। भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? दोस्तों यमुना जो है ये सबसे बड़ी उस सबसे लंबी सहायक नदी है, यानी कि ट्रिब्यू ट्रिब्यूटरी रिवर है। तो right answer is option C, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी वडोदरा शहर से गुजरती है?
तो विश्वामित्र दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. Question है, किस नदी तट पर चार मीनार स्थित है? तो किस नदी तट पर चार मीनार स्थित है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर मूसी हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. Question है, सैंडबार बैरियर द्वीप या प्रवाल भित्तियाँ द्वारा पानी के एक बड़े निकाय आमतौर पर महासागर से संरक्षित उथेल निकाय को कहा जाता है। तो इसे कहा जाता है लैंगून, यानी कि सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आता है दोस्तों, गुआंतानामो बे निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों क्यूबा में, यानी कि right answer is option B, ये आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे किस देश में दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा है? सबसे लंबी तटरेखा दोस्तों कनाडा की है, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है मैक्सिको की खाड़ी, तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों क्वेश्चन आता है आपका, व्यापार के दृष्टिकोण से सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है? तो व्यापार के दृष्टिकोण से सबसे व्यस्त महासागर दोस्तों आपका पड़ता है अटलांटिक ओशियन, यानी कि right answer is option B, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है, सुंडा ट्रेंच कहाँ स्थित है? तो सुंडा ट्रेंच दोस्तों आपका इंडियन ओशन में स्थित है, यानी कि C is the right answer. Question आता है, डॉल्फिन चैलेंज रिज कहाँ स्थित है? तो Dolphin Challenge Range is located in, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अटलांटिक महासागर, यानी कि option A is the right answer. Question है, प्रसिद्ध रिंग ऑफ फायर किसमें स्थित है? दोस्तों प्रसिद्ध रिंग ऑफ फायर किसमें स्थित है? तो right answer is Pacific Ocean, यानी कि सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए ये मैंने इससे पहले वीडियो की थी, उसमें 25 क्वेश्चन मैंने रिवर से संबंधित कराए थे, इसमें डैम से संबंधित कराए, तो 50 क्वेश्चन की सीरीज थी हमारी। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है,
बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.